आजकल पर्यावरण बहुत अधिक प्रदूषित हो गया है। स्वस्थ वायु की प्राप्ति के लिए सरकार भी प्रोत्साहित कर रही है और हम खुद जागरूक जागरूक हो चुके हैं कि हमें पेड़ लगाने चाहिए। तो इसके लिए हम अपने घरों में भी अब पेड़ लगाने लगे हैं और अच्छे लगते हैं हमें लगाने से, उनसे स्वच्छ हवा मिल रही है, हम भी उन्हें खाद पानी दे रहे हैं, हमारे घर में भी हरा भरा रहता है तो हमें भी हमारी ऊर्जा हमारी अच्छी हमें महसूस होती है, हमारे घर का वातावरण अच्छा होता है। लेकिन कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिन्हें घर में कभी नहीं लगाना चाहिए। इन पौधों को लगाने से घर में नकारात्मक ऊर्जाएं प्रवेश कर जाती हैं, ऊपरी बाधा इत्यादि भी प्रवेश कर जाती है, साथ में घर में दरिद्रता का भी निवास हो जाता है। तो ये सारी मैं चर्चा आपको पूरी बताऊंगी, इसके लिए आप मेरा वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करें, लास्ट तक पूरा देखें। हर मुश्किल हो आसान, सबका है समाधान। नमस्कार, मैं आपकी एस्ट्रो दोस्त Archana Gupta अपने ज्योतिष के चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। और कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अपने परिवार के साथ स्वस्थ होंगे, प्रसन्न होंगे, सुखी होंगे। हाजिर हूँ अमृत की बूंद और jaduiakshar लेकर। इसके साथ ही आपको राहु काल और अभिजीत मुहूर्त का समय दूंगी। जिनका बर्थडे या मैरिज एनिवर्सरी है उनके लिए शुभ अंक लेकर आई हूँ। इसके साथ ही आपको अपने घरों में कौन से पौधे नहीं लगाने चाहिए और किन पौधों को आपको लगाना चाहिए, इसकी पूरा आपको डिटेल दूंगी। दोस्तों, मैं जो आपको प्रतिदिन अमृत की बूंद और jaduiakshar देती हूँ, ये आपके भाग्य को चमकाने का तो कार्य करते हैं, आपके नौ ग्रहों को आपको सपोर्ट दिलाने का कार्य करते हैं, आपके मन को संतुलित करते हैं, व्यवस्थित करते हैं, आपको एनर्जेटिक महसूस कराते हैं, आपकी सोच को पॉजिटिव करते हैं, आपका चंद्रमा बली होने लगता है, आपका लाभ भाव भी आपको लाभ देने लगता है, आपका धन भाव बली होने लगता है। मात्र एक एक मिनट के प्रयोग हैं जिसमें ना आपका समय ही लगता है ना कोई धन खर्च होता है। आपको अपने भाग्य का सपोर्ट चाहिए, आपको धन चाहिए तो आपको इन दोनों प्रयोगों को अवश्य ही करना चाहिए। मैं जो आपको प्रतिदिन अमृत की बूंद और jaduiakshar देती हूँ, ये नौ ग्रहों पर आधारित है। प्रतिदिन की ग्रह परिस्थितियों के आधार पर इन प्रयोगों को तैयार किया जाता है। आपकी कोई भी राशि हो, आपके जन्मांग में ग्रहों की कोई भी अवस्था रही हो, आप भारत में या विश्व में आप किसी भी देश में रहते हो, ये 10 वर्ष के बच्चे से लेकर 90 वर्ष तक के बुजुर्ग यानी बच्चे, महिला, पुरुष, बुजुर्ग सभी के लिए समान रूप से उपयोगी और प्रभावी हैं। इन प्रयोगों को किसी भी धर्म का व्यक्ति आसानी से करके अपने जीवन में शुभता प्राप्त कर सकता है। दोस्तों, जब आप इन अमृत की बूंद और jaduiakshar का प्रयोग करना शुरू कर देते हैं, लगातार करते हैं, तब आपके नौ के नौ ग्रह संतुलित और व्यवस्थित होने लगते हैं। साथ में ही आपका चंद्रमा मजबूत होने लगता है, आपका मन शांत रहने लगता है, प्रसन्न रहने लगता है, आपकी सोच पॉजिटिव हो जाती है, आपकी ऑरा क्लीन हो जाती है, आपकी इम्यूनिटी बूस्ट हो जाती है, आपको जल्दी से कोई रोग परेशान नहीं करते हैं। आप जल्दी से किसी भी घटना को सुनने के बाद परेशान नहीं होते हैं, सोच पॉजिटिव हो जाती है, ग्रहों का सपोर्ट मिलता है, तो आपको जिन कार्यों में आपको असफलता मिल रही है या जिन कार्यों से निकलने के लिए आपको मार्ग नहीं मिल रहे हैं, उनसे आपके पास बहुत सारे विकल्प आ जाते हैं और आप उनसे आसानी से निकल जाते हैं। इसी को कहते हैं भाग्य का साथ मिलना। अक्सर आप लोग कहते रहते हैं हमें तो भाग्य का साथ ही नहीं मिलता, तो आप इन दो प्रयोगों को करके देखिए, आपको कुछ ही दिनों में इनका असर आने लगेगा, आपको लगने लगेगा कि आपके कार्य बनने लगे हैं। आप स्वयं करें, परिवार के सभी सदस्यों को कराएंगे, तब इनका आपको प्रभाव जल्दी दिखाई देगा। बच्चे जिनका कि पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है या पढ़ा हुआ याद नहीं रहता है या वो अप-, अपने करियर में सफलता नहीं प्राप्त करें, उन्हें अवश्य कराइए, जिससे उनकी ये सब समस्याएं समाप्त हो सकें। 17 फरवरी 2021 दिन बुधवार, आज का राहु काल है बारह बजकर इकतीस मिनट से एक बजकर इक्यावन मिनट तक। इस समय आपको कोई भी शुभ नया कार्य नहीं करना चाहिए। आज अभिजीत मुहूर्त का कोई समय नहीं है। आज की अमृत की बूंद में आपको थोड़ी सी एक चुटकी फिटकिरी पाउडर आपको अपने दांतों में घुमा लीजिए और उसे कुल्ला कर दीजिए। प्रयोग पूरा हुआ। आज का jaduiakshar है गजानन वाला गा। दोस्तों इस तरह से गजानन वाला गा, इस गा शब्द को आप लेफ्ट हैंड पर रेड कलर के पेन से कहीं भी लिखकर छोड़ दीजिए। 24 घंटे तक लिखा रहने दीजिए। दूसरे दिन आप नहाएंगे धुल जाएगा। मैं आपको नया शब्द दूंगी, आप उसको फिर से लिख सकते हैं। आप इसको अपने हाथ पर नहीं लिखना चाहते हैं तो छोटी सी सफ़ेद कागज़ की चिट लीजिए, रेड कलर के पेन से लिखिए, फोल्ड करके पर्स या पॉकेट में रखिए, 24 घंटे तक साथ रखिए, दूसरे दिन फाड़कर किसी पेड़ की जड़ में छोड़ दीजिए। आप इसको अपनी मदर टंग यानी मातृभाषा में भी लिख सकते हैं, लेकिन प्रोनाउंसिएशन उसका गा ही होना चाहिए। आपको ये मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो लाइक करना ना भूलें, साथ में कमेंट में जय माता दी, राधे राधे अवश्य लिखें। चैनल पर नए आए हैं या अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन को ऑल पर कर लें, जिससे मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे, आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। साथ में अपने फैमिली मेम्बर्स, फ्रेंड सर्कल में इन्हें शेयर कर दीजिए, जिससे और भी व्यक्ति मात्र एक एक मिनट के प्रयोग करके अपने जीवन में शुभता प्राप्त कर सकें। दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया, पौधे, हम सभी को पौधे अधिक पसंद आते हैं। जब उनकी हरियाली हमारे घर में होती तो हमारे घर में भी फ्रेश एयर का संचालन होने लगता है, हमारे घर में फ्रेश एयर मिलने लगती है, हमें भी ऑक्सीजन की प्राप्ति होने लगती है, तो हमें भी शरीर में ऑक्सीजन के लेवल अच्छा होने से हम भी जल्दी से कहीं किसी बीमारी की चपेट में नहीं आते हैं। हम पौधे भी लगाते हैं। तो दोस्तों उसमें से कुछ ऐसे पौधे हैं जिन्हें हमें घर में कभी भी भूल कर नहीं लगाना चाहिए। जब ये हम पौधे अपने घर में लगा लेते हैं तो इनसे एक तो नकारात्मक ऊर्जा का संचार हमारे घर में होने लगता है, हमारे घर में बीमारियां प्रवेश करने लगती हैं, ऊपरी बाधाएं प्रवेश करने लगती हैं, घर में गरीबी का निवास होने लगता है। जिसमें से सबसे पहला पौधा है इमली का।
इमली का पौधा हमें अपने घर की बाउंड्री के अंदर कभी नहीं लगाना चाहिए। दोस्तों, इस पौधे पे सबसे अधिक भूत और जिसको कहते हैं हम ऊपरी ब्यादा आकर बैठती हैं और ये हमारे घर में हवा के ज़रिए भी हमारे घर में प्रवेश कर जाती हैं और हमारे घर में ऐसी ऐसी घटनाएं होने लगती हैं, भ्रम की स्थिति पैदा होने लगती हैं, हमें अनजाना डर सताने लगता है। तो ये पौधा आपको कभी नहीं अपने घर में लगाना चाहिए। दूसरा पौधा नागफनी का, जिसमें कांटेदार कैक्टस जिसको बोलते हैं, कैक्टस का पौधा भी हम अपने घर में नहीं लगाना चाहिए क्योंकि ये भी बहुत ही ज़्यादा अधिक नकारात्मक ऊर्जा पैदा करता है। इसके जो कांटे हैं वो हमारे घर के रिश्तों को ख़राब करना शुरू कर देते हैं। कहते हैं कटीले पेड़ जब हम घर में लगाने लगते हैं तो इनमें से दूध भी निकलता है और इनके जो कांटे हैं ये हमारे रिश्तों में कांटे पैदा करना शुरू कर देते हैं, यानी रिश्तों में खटास पैदा करना शुरू कर देते हैं। तो इसलिए कैक्टस के पौधे को भी अपने घर की बाउंड्री के अंदर कभी नहीं लगाना चाहिए। तीसरा पौधा दोस्तों नींबू का पौधा। नींबू के पौधे को भी शुभ नहीं माना जाता है। इस पौधे को भी अपने घर में कभी नहीं लगाना चाहिए। इस पौधे पर भी नकारात्मक ऊर्जाएं बहुत जल्दी अट्रैक्ट हो जाती हैं और वो भी हमारे घर में इसी तरह की घटनाएं कराने लगती हैं। नेगेटिविटी, इस तरह के किसी की के कोई भी अगर नेगेटिव ऊर्जा इस पेड़ पर होगी और हमारी इम्यूनिटी कमज़ोर होगी तो वो जल्दी से हमें अट्रैक्ट करके हमें बीमार कर देती है। इसी क्रम में पीपल का पेड़, पीपल का पेड़ भी आजकल लोगों को फैशन में बोनसाई के रूप में अपने घरों में लगाने लगे हैं। दोस्तों, पीपल का पेड़ भी कभी नहीं लगाना चाहिए। पीपल का पेड़ लगाने से घर में पितृदोष पैदा हो जाता है, वास्तु दोष भी पैदा होता है, साथ में पितृदोष भी पैदा हो जाता है। क्योंकि माना कि पीपल के पेड़ पर श्री कृष्ण का निवास है, माता महालक्ष्मी का निवास है, लेकिन इसका माता महालक्ष्मी का निवास भी कुछ समय के लिए होता है, उसके बाद उनकी बहन अलक्ष्मी का निवास हो जाता है। और साथ में क्योंकि पीपल का पेड़ शनिदेव को भी अति प्रिय है, तो हमारे घर का शनि भी एक्टिव हो जाता है। तो इतने सारे इसके नुकसान हैं, इसलिए पीपल के पेड़ को भी घर में नहीं लगाना चाहिए। अब लास्ट पौधा है दोस्तों अमरूद का पौधा। अमरूद के पौधे को भी घर में कभी नहीं लगाना चाहिए। अमरूद का पौधा भी यही स्थितियां पैदा कर देता है, घर में नकारात्मक ऊर्जा पैदा कर देता है, घर में तरह तरह के भ्रम पैदा होने लगते हैं, घर में भ्रम की स्थितियां होने लगती हैं। तो आपको अमरूद का पौधा भी अपने घर में नहीं लगाना चाहिए। अपने घर की बाउंड्री के बाहर कहीं भी आप लगा सकते हैं, लेकिन घर के अंदर बिल्कुल भी ना लगाएं। अब आपको जो आपको पौधे विशेष रूप से अपने घर में लगाने चाहिए, जैसे आप सभी जानते हैं कि तुलसी की पूजा की जाती है, तो तुलसी तो बहुत ही अधिक शुभ माना जाता है, तो तुलसी का पौधा आप लगाइए। शास्त्रों में वर्णित है अगर आप अपने घर के दरवाजे पर बेल का पेड़ लगाते हैं, अपने घर के पीछे पीछे वाले हिस्से में केले का पेड़ लगाते हैं, तो कहते हैं इसमें कि मात्र इन दो पौधों को लगाने से ही आप घर में कोई पूजा पाठ ना भी करें, आप कुछ भी नहीं करें, माता माँ लक्ष्मी दौड़कर आपके घर में स्थिर रूप से निवास करती हैं। शास्त्रों में वर्णित है, आगे पीछे केला, आगे बेल, फिर देखो लक्ष्मी का खेल। ये दो पौधे इतने चमत्कारी हैं, लेकिन हर एक किसी के घर में ये पनपते भी नहीं हैं और लगते भी नहीं हैं। आप कोशिश भी करेंगे तब भी नहीं लग पाते हैं ये पौधे, क्योंकि जब आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा होती है तभी ये पौधे आपके घर में लग पाते हैं। यही तुलसी के पौधे के साथ है। अगर आपके घर में बुध ग्रह कमज़ोर होगा तो आपके घर में tulsikapaudha कभी नहीं लगेगा, न पनपेगा। और जब आपका बुध बुध ग्रह सही होने लगेगा, आपके घर में तुलसी टिकने लगेंगी। तो दोस्तों, इसी क्रम में मैं आपको और भी आगे पौधे बताऊंगी कि आप अपने घर में किन पौधों को लगाकर आप स्वतः ही माता माँ लक्ष्मी का निवास अपने घर में करा लेते हैं और धन के आगमन के रास्ते खुल जाते हैं। आप मुझसे किसी ज्योतिषी समस्या का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली का विश्लेषण कराना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight zero double seven five zero six five one zero. इस नंबर पर आप कॉल या मैसेज के द्वारा प्रोसीजर जान सकते हैं, या मेरे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में लिखकर भी आप अपनी कोई भी समस्या का निवारण जान सकते हैं। आप उससे किसी और विषय के बारे में जानकारी चाहते हैं तो वो भी आप विषय मुझे लिखिए, मैं उस पर भी आपको वीडियोस बना के दूंगी। आज के लिए बस इतना ही। कल मैं फिर मिलूंगी अपने अमृत की बूंद और jaduiakshar के साथ। धन्यवाद।